नमस्कार, मैं शीती जाओ, एमेरेस ड्यूज में आप से विदर्शकों का स्वागत है आईए देखती है आज की ताजा खवर अलिगड हत्याकान, बच्ची की पीता बोले सीम योगी से मिलने लखनाओ नहीं जाओंगा अलिगड में करीब 23 साल की बच्ची की निर्मम हत्या के मामले में बच्ची की पीता ने उत्तर प्रदेश की मुख्य मंत्री योगी आजेतेनाच से इंसाफ की गुहार लगाई है उनका कहन है कि जब तक इस मामले में आरुपयों को फांसी की साजा नहीं होगी तब तक वह चैन से नहीं बैटेंगे बच्ची की पीता ने यहाँ भी खाया है कि वह सीम से मिलने लखनाओ नहीं जाएंगे अगर अलिगड पहुचे तब मिल सकते है बच्ची की पीता ने मिलने से किया इंकार बता दे इससे पहले ख़बर दी थी कि बच्ची की पीता सीम योगी आधित्यनाच से मुलाकात करने के लिए लखनों आ सकते है सुत्रों से मिली खबर के अनुसार बच्ची की पीता को सीम कारेले की तरह से फोन किया गया था और उन्हें मुलाकात करने के लिए बुलाए गया था हालाकि बच्ची की पीता ने वहाँ जाने से इंकार कर दिया है आज की दूसरी खबर पाकिस्तन की पूर्वर राश्रपती आसिफ अली जरदारी गिरफतार पाकिस्तन की पूर्वर राश्रपती फरजी बैंक अकाउंट में गिरफतार किया गया है फरजी खताम आमले का सामना कर रहे PPP पाकिस्तन पुलिस पार्टी के सअध्दक्ष आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फारेल तालपूर को सोंवर को तगड़ा छटका लगा जब इसलमबाद उज्जन एले में उन्हें स्थानीय जमाना देने से इंकर करते हुए कानुप्रवर्तर एजेंसियों ने दोनों की गिरफ्तारी करने की अनुमती दी NAB ने उनके खिलाव वारन जारी किया था उन्हें जवाब देहा भीूरी ने मई में समन जारी किया था झाल